दोस्तों, भारतीय ट्रैक्टर इंडस्ट्रीज के अंदर भारत का ये पहला ट्रैक्टर है जिसके अंदर कंपनी ने तीन तरह के मोड दिए हैं। एक मिलेगा भैया इसमें आपको इको का मोड, दूसरा मिलेगा इको प्लस और तीसरा जो है कंपनी ने इसके अंदर पावर का मोड दिया है। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर आप ये देखें, ये इको मोड है। मैं इसके आरपीएम जो है ना 1500 रेटेड सेट कर दिया। अब आप साउंड सुनिए इस ट्रैक्टर का। ये पावर मोड जो है हमने इसमें लगा दिया, ये इको प्लस लगा दिया। मतलब जो है अलग अलग मोड के हिसाब से जो है ये ट्रैक्टर अलग अलग पावर परफॉर्मेंस जो है आपको देने वाला है। मतलब इसमें जो है आपको तीन तरह के मोड मिलेंगे, जिससे आप इस ट्रैक्टर को 45 हॉर्स पावर, 55 हॉर्स पावर और साथ ही साथ पैंसठ हॉर्स पावर मोड में जो है ऑपरेट कर सकते हैं।
दूसरी सबसे बड़ी
बड़ी बात करें दोस्तों, इस ट्रैक्टर के अंदर कंपनी ने जो हाइड्रोलिक और पावर स्टीयरिंग के अंदर डबल पंप लगाए हुए हैं, जिसको रैंडम पंप भी लगभग बोलते हैं। तो यहाँ पर ये जो पंप लगे हुए हैं अपनी श्रेणी में सबसे बड़े लगभग लगभग चौवन लीटर प्रति मिनट के हिसाब से ऑयल सप्लाई करने वाले कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर के अंदर डबल पंप लगा के कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर में तीन तरह के कूलेंट सिस्टम जो है लगा के दिए हुए हैं।
यहाँ पर दिए हुए हैं।
पहला जो है यहाँ पर लगा हुआ है डीजल कूलेंट सिस्टम, पीछे लगा हुआ है इसके अंदर इंटर कूलेंट सिस्टम और उसके पीछे लगा हुआ है रेडिएटर। दोस्तों ट्रैक्टर का डीजल जितना ज़्यादा ठंडा रहेगा एटमॉस्फेयर के हिसाब से उतनी अच्छी मात्रा में जो है फ्यूल कंजप्शन मतलब फ्यूल जो है बर्न होगा, जिससे हमारा ट्रैक्टर सेम टाइम में हाई टॉर्क और बेस्ट पावर परफॉर्मेंस के साथ में चल पाए।
और सबसे पाएगा।
बदलाव की यदि हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी से जो है लेस कंपनी ने इसके अंदर वाटर सेपरेटर जो है लगा के किसी भी न्यू हॉलैंड कंपनी की तरफ से आने वाले ट्रैक्टर में अभी तक जो है आपने इस तरह का प्लेटफॉर्म नहीं देखा होगा।
के दिया हुआ है।
यहाँ पर कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर के अंदर सत्तर से पचहत्तर परसेंट तक का जो है फ्लैट प्लेटफॉर्म दे दिया है और कंफर्ट का ध्यान रखते हुए कंपनी ने जो है इसके अंदर लेदर कुशन भी जो है लगा के कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर को CRDI इंजन के साथ में 12 फॉरवर्ड 4 रिवर्स फुली साइड से सिंक्रोमेश गियरबॉक्स के साथ में लॉन्च किया है।
दिया हुआ है।
दोस्तों भारत के अंदर अभी वर्तमान 2023 के अंदर हम बात करें तो पूरी ट्रैक्टर इंडस्ट्रीज के अंदर ऐसा कोई भी ट्रैक्टर नहीं है जिसके अंदर जो है कंपनी ने तीन तरह के मोड दिए हुए हैं और ये जो तीन तरह के मोड हैं इनका मैं आपको लाइव डेमो दूंगा। दोस्तों इसी तरह की वीडियो देखने के लिए पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। यहाँ पर आप देखिए कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर के अंदर इको मोड दिया है, इको प्लस मोड दिया हुआ है, ये रहा पावर मोड, है ना। इसको मैं और अच्छी तरीके से जो है आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में दिखाता हूँ। ये देखिए मैंने जो है इसमें इको मोड लगाया, फिर लगाया इसमें मैंने पावर मोड और ये लगा दिया मैंने इको प्लस मोड। अब दोस्तों ये वर्क किस तरह से करता है मैं आपको वो बताता हूँ। तो सबसे पहले हम आपको ट्रैक्टर को स्टार्ट कर लेते हैं। ये ट्रैक्टर स्टार्ट हो गया और इसको जो है हमने 1500 रेटेड आरपीएम में सेट किया हुआ है। यहाँ पर अभी आप देखिए कंपनी ने जो है ट्रिप मोड दिखा रहा है, इसको हम लगाते हैं पावर मोड। ये देखिए इसका साउंड चेंज हो गया। ये इको मोड में अपने हिसाब से पावर ले रहा है, पावर मोड में अपने हिसाब से ले रहा है और फिर इको प्लस मोड में जो है आपको इसमें अलग अलग परफॉर्मेंस देखने के लिए मिलेगी।
मतलब कंपनी ने दोस्तों इस ट्रैक्टर को जो है तीन तरह के अंदर मोड़ दिए हैं, जिससे आप जो है इस ट्रैक्टर को 45 एचपी मान लो, 55 एचपी और पैंसठ हॉर्स पावर तीन तरह के मोड़ के साथ में चला पाएंगे, जिससे आपको जो है इस ट्रैक्टर में बहुत ही कम फ्यूल कंजप्शन देखने के लिए मिलेगा। साथ ही साथ इस ट्रैक्टर में कंपनी ने ऐसा टॉर्क डाल के दिया हुआ है जो कि किसी भी ट्रैक्टर में आपको देखने के लिए नहीं मिलता। और यहाँ पर दोस्तों आज हम इस ट्रैक्टर का पूरा रिव्यू करते हैं। शुरुआत करते हैं दोस्तों इस ट्रैक्टर की इंजन से। यहाँ पर कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में यदि हम बात करें हाइड्रोलिक और पावर स्टीयरिंग के अंदर डबल पंप की, तो यहाँ पर कंपनी ने जो है लगभग चौवन लीटर प्रति मिनट के हिसाब से ऑयल सप्लाई करने वाले डबल पंप लगाए हुए हैं, जिससे आपको पावर परफॉर्मेंस हाइड्रोलिक और पावर स्टीयरिंग के अंदर एकदम एडवांस देखने के लिए मिलेगी। इंजन कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर में एकदम हाईटेक और CRDI इंजन के साथ में जो है इस ट्रैक्टर को लॉन्च किया है। अब ये जो ट्रैक्टर है टर्बो चार्ज इंजन के साथ में आता है, तो यहाँ पर टर्बो की पोजीशन जो है मिल जाती है। इससे जो है आप देख सकते हैं यहाँ पर ये बॉक्स लगा हुआ है, इसका नाम याद नहीं आ रहा दोस्तों। इससे जो है इस ट्रैक्टर में पॉल्यूशन एकदम लेस देन हो जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर सबसे एडवांस फीचर्स की मैं बात करूँ जो कि पर्सनली मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। यहाँ पर आप ये कूलेंट देख रहे हैं, ये छोटा सा कूलेंट, ये दोस्तों लगा हुआ है डीजल कूलेंट। इसका काम ये रहता है, ये जो है डीजल को ठंडा रखता है और डीजल जो है एटमॉस्फेयर के हिसाब से ठंडा रहता है, जिससे जो फ्यूल कंजप्शन है दोस्तों कम मात्रा में होता है। साथ ही साथ डीजल जो है अच्छी तरीके से बर्न हो पाता है, जिससे आपको टॉर्क और पावर परफॉर्मेंस हाई देखने के लिए मिलती है। पीछे कंपनी ने जो है इसके अंदर देख सकते हैं यहाँ पर इंटर कूलेंट लगाया हुआ है, रेडिएटर लगाया हुआ है। ये रहा ड्राई टाइप डुअल एलिमेंट वाला एयर फिल्टर कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर के अंदर लगा के दिया हुआ है। बैटरी की यदि हम बात करेंगे तो यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में एक्साइड कंपनी की हंड्रेड ए एच बारह वोल्ट के साथ में आने वाली बैटरी देखने के लिए मिलती है। और साथ ही साथ दोस्तों इस कंपनी यहाँ पर जो आपको इस ट्रैक्टर में फ्रंट बम्पर देखने के लिए मिल रहा है, इसमें कंपनी ने जो है 200 केजी यानी कि दो क्विंटल का heavy duty company fitted front bumper भी उपलब्ध कराया हुआ है। साथ ही साथ फ्रंट एक्सल जो है आपको इस ट्रैक्टर में हब रिडक्शन वाले देखने के लिए मिलते हैं, non adjustable straight forward front axle company ने जो है इस ट्रैक्टर के अंदर दिए हुए हैं। यहाँ पर यदि हम बात करें दोस्तों तो कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में क्रॉस वाली शाफ्ट दी हुई है, जो कि सबसे ज़्यादा किसानों द्वारा पसंद की जाती है। और यहाँ पर कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर में साइड गार्ड भी जो है लगा के दिया हुआ है। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में ड्राई टाइप डुअल एलिमेंट वाला air filter with choke sensor के साथ में उपलब्ध कराया है। इस ट्रैक्टर में कंपनी ने जो है आपको पैंसठ हॉर्स पावर का CRDI इंजन दिया हुआ है, जो कि चौंसठ हॉर्स पावर की पीडीयू पावर के साथ में आता है। और इस ट्रैक्टर का जो इंजन है लगभग लगभग दो सौ पैंसठ न्यूटन मीटर तक की टॉर्क निकाल के देता है, जो कि यदि हम बात करें इतना हाई टॉर्क आपको जो है किसी ट्रैक्टर में देखने के लिए नहीं मिलेगा। साथ ही साथ दोस्तों आपको मैं और भी इस ट्रैक्टर के फीचर्स दिखाना चाहूँगा। यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ इस ट्रैक्टर का वाटर सेपरेटर। यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में वाटर सेपरेटर की जो है पोजीशन मिलने वाली है। और ये जो वाटर सेपरेटर है दोस्तों, कंपनी ने बहुत एडवांस जो है इस ट्रैक्टर के अंदर वाटर सेपरेटर लगाया हुआ है, जो कि एकदम एक्यूरेटली वाटर को जो है निकाल के इसमें देने वाला है। यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में हाइड्रोलिक पावर स्टीयरिंग के अंदर आने वाला इंजन ऑयल फिल्टर की पोजीशन मिलेगी। साथ में है ना, दोनों तरह के फिल्टर की पोजीशन देखने के लिए मिल जाएगी। इस ट्रैक्टर की जो फोर व्हील ड्राइव शाफ्ट है ना दोस्तों, आप देखिए अगले पहिए की हंडी से अटैच करके दी गई है, जो कि इस ट्रैक्टर के इंजन के मिड तक आती है। और यहाँ पर जो है कंपनी ने प्रॉपर तरीके से फिटिंग एंड फिनिश जो है इस ट्रैक्टर में उपलब्ध करा के दी हुई है। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर जो हम ट्रैक्टर लेके आए हुए हैं, ये है इंडिया में recently launch New Holland company की तरफ से आने वाला न्यू हॉलैंड का छप्पन बीस फोर व्हील ड्राइव। और दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर जो है हम आए हुए हैं श्रीराम ट्रैक्टर्स जबलपुर मध्य प्रदेश के अंदर, जहां पर जो है आपको लेटेस्ट समय के latest model New Holland company की तरफ से आने वाले देखने के लिए मिल जाते हैं। बोनेट बंद करने के लिए बोल रहे थे। चलिए दोस्तों बात करेंगे इस ट्रैक्टर में टायर साइज को लेके। तो यहाँ पर जो है कंपनी ने आपको इस ट्रैक्टर में अगला टायर उपलब्ध कराया है, ये गुडईयर का देखने के लिए मिलता है। और अगला टायर जो है आपको इस ट्रैक्टर में ग्यारह बीस बाय चौबीस का देखने के लिए मिल जाता है। दोस्तों इस ट्रैक्टर का ऑल ओवर मैं आपको लुक दिखा देता हूँ। बोनट खोला था इस कारण से मैंने जो है आपको लुक नहीं दिखाया, तो पहले लुक दिखा देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए मैं आपको जब तक जो है दोस्तों इसका पूरा वॉक अराउंड कराते हैं तब तक भैया जो है आगे से लगाते हैं, ये पहले ऊपर होगा फिर लगेगा, है ना दोस्तों। तब तक आप वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। पिछले हिस्से भी मैं कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर के अंदर शानदार शानदार फीचर्स दिए हुए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी ने जो है हाइड्रोलिक के अंदर एक और जो है पंप लगाया है। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है दोस्तों, इससे जो है 500 केजी तक जो है आप अपनी लिफ्ट कैपेसिटी को एनहेंस कर सकते हैं, मतलब 5 कुंटल तक जो है इसकी सहायता से आप अपने ट्रैक्टर की लिफ्टिंग कैपेसिटी को बढ़ा सकते हो। पीडीयू पावर के अंदर यदि हम बात करें, इसमें जो है आपको चौंसठ हॉर्स पावर की पीडीयू मिलेगी। भारत का एकमात्र ऐसा ट्रैक्टर है जो कि पैंसठ हॉर्स पावर के साथ में चौंसठ हॉर्स पावर की पीडीयू पावर लेके आता है। यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर के डबल डिस्ट्रीब्यूटर बॉल में मिल जाएंगे, जिससे आप जो है एमबी प्लाऊ, रिवर्सिबल प्लाऊ जैसे बड़े-बड़े संयंत्रों को चलाने वाले हैं। लिफ्टिंग कैपेसिटी के अंदर बात करें 2500 केजी की, है ना, जो है आपको इस ट्रैक्टर में 25 कुंटल की जो है मतलब लिफ्टिंग कैपेसिटी कंपनी ने दी हुई है। टापलिंग के अंदर एक पॉइंट मिलेगा जो कि fully automatically depth and draft control bar के साथ में आएगा। साथ ही साथ यहाँ पर आपको जो है कैनोपी मिल जाती है, कैनोपी फीटेड देखने के लिए मिलती है। यहाँ पर रिफ्लेक्टर की पोजीशन मिलेगी। टूल वगैरह स्टोरेज करने के लिए कंपनी ने फाइबर का टूल बॉक्स दिया हुआ है। दो लीटर तक का वाटर स्टोरेज मिलेगा। अब जो है न्यू हॉलैंड अपने हर एक ट्रैक्टर में सिक्स ईयर की टी वारंटी उपलब्ध करा के देता है। तो यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं टी वारंटी का स्टिकर मिल जाता है। दोस्तों मैं आपको बोल रहा था इसका पूरा ऑल ओवर लुक दिखाऊंगा, तो यहाँ से आप ये देख सकते हैं न्यू हॉलैंड का जो छप्पन बीस है टी एक्स सीरीज़ के अंदर आता है, पैंसठ हॉर्स पावर का ट्रैक्टर है। पूरा लुक आप देख सकते हैं। कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर का लुक इस बार टोटली चेंज कर दिया है। इस ट्रैक्टर की जो स्टिकर है, बैजिंग है, ग्राफिक्स है, हर एक चीज़ जो है कंपनी ने बहुत ही शानदार तरीके से डिज़ाइन की हुई है। न्यू हॉलैंड छप्पन बीस की बैजिंग मिल जाएगी, प्लस की बैजिंग मिल जाएगी, टी एक्स सीरीज़ के अंदर आता है तो टी एक्स की बैजिंग मिल जाएगी। फ्रंट में जो है आपको इसमें double halogen light, New Holland company का डेलिकेटेड लोगो देखने के लिए मिलेगा।
छप्पन बीस की इस साइड भी जो है आपको इसमें बैजिंग देखने के लिए मिल जाएगी। साथ ही साथ यहाँ पर मैं आपको दिखाऊं, हीट गार्ड कंपनी ने लगाए हुए हैं, फाइबर के बेस्ट क्वालिटी के लगे हुए हैं। फुट स्टेप पर जो है आपको ट्रैक्टर के प्लेटफॉर्म से अटैच करके दिए जाते हैं, जो कि डबल स्टेप बार के साथ में आते हैं। आइए ले चलते हैं ऊपर की तरफ, बात करेंगे और भी ज़्यादा शानदार फीचर्स की। चलिए दोस्तों आ चुके हैं ऊपर की तरफ, बात करेंगे इसके शानदार फीचर्स की। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर कंपनी ने टोटली डिजिटली और एनालॉग टाइप कर दिया है, जिसके अंदर आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के अंदर बात करें, एनालॉग मीटर के अंदर आरपीएम की इंफॉर्मेशन मिलेगी, fuel efficiency information, tractor temperature, oil temperature, battery service reminder जैसी इन्फॉर्मेशन जो है आपको इस ट्रैक्टर के डैशबोर्ड में देखने के लिए मिलेगी। यहाँ पर जो है कंपनी ने आपको इस ट्रैक्टर में eco plus, eco power plus और इको मोड दिए हुए हैं, जिनका मैंने आपको बताया अब भी, है ना। ड्राइवर के राइट तरफ यदि हम बात करें तो यहाँ पर कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में डिस्ट्रीब्यूटर वॉल्व ऑपरेट करने के लिए डबल डिस्ट्रीब्यूटर वॉल्व का सेपरेट लीवर दिया है। यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर का मेन गियर मिलेगा, जिसके अंदर जो है आपको मेन गियर चार मिलेंगे, रिवर्स का गियर मिल जाएगा। इस ट्रैक्टर में जो है ड्राइवर के राइट तरफ बता दें पहले, यहाँ पर डीसीपीसी लीवर मिल जाएंगे। लिफ्टोमैटिक का जो है कंपनी ने यहाँ पर आपको देख सकते हैं फीचर्स दिया हुआ है, जिससे आप इस ट्रैक्टर की लिफ्ट को सेपरेट नेट में सेट करके पूरा मजा ले सकते हैं। ब्रेक की बात करें, यहाँ पर कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में ऑयल इमर्स ब्रेक ऑफर किए हुए हैं। ड्राइवर के लेफ्ट तरफ कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में लो, हाई और मीडियम का गियर उपलब्ध कराया हुआ है। और यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में पीटीयू का सेपरेट लीवर देखने के लिए मिल जाता है। साथ ही साथ दोस्तों ये ट्रैक्टर है फोर व्हील ड्राइव, तो यहाँ पर कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में फोर व्हील ड्राइव का लीवर दिया हुआ है। और यहाँ पर जो है कंपनी ने आपको इस ट्रैक्टर में ट्रांसमिशन चलाने के लिए सेपरेट क्लच जो है उपलब्ध कराया हुआ है। यहाँ यदि हम बात करें दोस्तों मोबाइल चार्जिंग कनेक्टिविटी की, तो 12 वोल्ट की मोबाइल चार्जिंग कनेक्टिविटी जो है आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है। साथ ही साथ यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में देख सकते हैं एक और शानदार ये फीचर्स मिलेगा, जिसके बारे में हम अभी जानकारी देते हैं। तब तक जो है हम आपको इस ट्रैक्टर को स्टार्ट करके इस ट्रैक्टर के आरपीएम दिखाते हैं। इस ट्रैक्टर का जो इंजन है 2500 रेटेड आरपीएम तक वर्क करता है। साउंड जो है बहुत साइलेंट साउंड है, क्योंकि इस ट्रैक्टर का जो वाइब्रेशन है एकदम लेस देन यानी कि जीरो वाइब्रेशन हो गया है। इसकी वाटर टेस्टिंग वीडियो यानी कि वाइब्रेशन टेस्टिंग वीडियो भी जो है हमारे चैनल पर डली हुई है। यदि अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखी तो ज़रूर देखिएगा, है ना। यहाँ पर जो इस ट्रैक्टर का इंजन है यही चाबी से ही ऑन और चाबी से ही ऑफ होता है, क्योंकि ये CRDI engine है दोस्तों। फ्यूल टैंक कैपेसिटी कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर में सड़सठ लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी ऑफर की हुई है, जिसको एक बार फुल कराने के बाद दिन भर आप इस ट्रैक्टर को बड़े आराम से चला पाएंगे। साथ ही कंफर्ट के लिए कंपनी ने जो है यहाँ पर साइड कुशन भी जो है इस ट्रैक्टर के अंदर ऑफर कराए हुए हैं। और सीट के अंदर भैया सीट बेल्ट भी इस बार कंपनी ने जो है यहाँ पर उपलब्ध करा दिया है। मतलब फीचर से लेके सेफ्टी तक का कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर में इस बार ध्यान रखा हुआ है।
तो दोस्तों कैसा लगा आपको न्यू हॉलैंड कंपनी की तरफ से आने वाला Newholland छप्पन बीस plus four wheel drive C I D I? Comment करके बताना मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जय जवान जय किसान।